हलो गुट मॉनिंग स्टेंट्स बेटा अपने अक्सराइज फर्स्ट कर रहे थे 1.1 पिछले दो वीडियो में अपने क्यूशन नंबर फर्स्ट किया थेक तो और उससे पहले वाले वीडियो में कम पॉजिट फिंक्सन की क्या करी थी ठीक है तो आगे बढ़ते हैं बेटा अ च्यूशन नंबर 2 कि उसको देख थे थे करe केसं क्या थे कि सब्सक्राइब हमें एक है कि देडि ए बराबर हमें एक सैट एग एवन है इसमें तीन इलिमेंट एं एबी और सी और एक सेट भी है इसमें एलिमेंट है यू वी डब्लू ठीक है तथा एक फंक्शन है एफ ए से बी में और एक फंक्शन जी है बी टू ए में तो था एक फंक्शन एफ ए से बी में और एक फंक्शन जी बी टू ए में निन्म परकार परिभासित है किस पर का परिवासित हैं आपको f येवन है f इकुल टू a v b w c v sorry b v a v bu c w ये आपको function f given है और जो function g है वो क्या देखिया given बटा u b v a w c ठेक है ये function समझको given है और हमें निकालना है f of g x और g o f x f of g निकालना है और g o f निकालना है ठेक है तो इससे जो पहले question किया हमने first question उसमें तो हमें directly f x function given होता था g x function given होता था f x उठाया g में रखा, g उठाया f में रखा, इतना काम कर रहे हैं लेकिन अब हमें या function given नहीं है अब हमें या function नहीं है, function ordered pair की form में given है function किस form में given है, ordered pair की form में जो हमारा फलन है, वो करमित युगमों के रूप में लिखा हुआ है ये करमित युगम कैसे आते हैं थोड़ा समय, इलेउंत वाले portion पर जाता हूँ, आप पिस back जैसे मालना में को एक function x set है, 1, 2, 3 और एक set b है और हमें एक function दे रखा, fx बराबर, x प्लस 2 जो function f है, ये set a से b में परीबासीत है समुझ चे a से b में परीबासीत है, किस प्रकार है f of x equal to x प्लस 2 देसे अब में को आपसे f of 1 की value जाई है अब ये इसका प्रांत हो गया तो एक बार 1 रखा, f of 1, 1 प्लस 2 की element जाए 3 f of 2 की value बताई है तो आपके से 2 प्लस 2, कितनी value जाई है 4 x कमान क्या रखा, 2 f of 3 की value बताई है क्या आई तो 3 प्लस 3 value आजाई है तो आप ऐसे कह सकते हो अगर ये set a है और ये set b है इसमें 1, 2, 3 element है इसमें 2, 3, 4, 5 तो 1 का relation किस से आ रहा है 3 से, 2 का 4 से, 3 का 5 से इस function f को ordered pair की form में लिखना हो इस function f को अगर ordered pair की form में लिखना है तो 1 का relation 3 से 2 का 4 से और 3 का 5 से ठीक है इस function f को अगर ordered pair की form में लिखना है तो 1 का relation 3 से है 2 का 4 से और 3 का 5 से ordered pair की form में ऐसे होगा और general form है इसकी variable form तो बड़ा ऐसे होती है fx equal x plus 2 अब हमें यह variable form नहीं गिवन है ordered pair form गिवन है और इससे हमें f of g और gof निकाल लें तो देखो कैसे निकाल लेंगे अच्छा अगर मैं यह ordered pair form देखके यह वाली बात लिख सकता हूं f of 1 equal to 3, f of 2 equal to 4 तो ऐसे ही आप लोग मुझे यहां बताई है यहांनि कोई function रहा होगा fx हमें नहीं मादम था क्या function था उसमें जब आपने a रखा तब value क्या आई है वी रख आई है यहांनि f of a की value कितनी बनी बेटा वी तरसे f of 1 की value कितनी बनी है तीन ऐसे मैं आपसे पूछों f of b की value कितनी आई है तो आपके इसर यू f of c की value कितनी आई है दूसरे आपके इसर डबलू है हाई ना f of a कमाण v f of b कमाण u f of c कमाण w इतनी बात संद में आई कि नहीं है चलिए आगे देखते हैं ऐसे आपके पास जी फलन रहा होगा हमें नहीं पलगा जी एक्स function क्या था कुछ भी रहा होगा मैं नहीं मालूँ लेकिन g of u की value जो है वो कितनी है b जब आपने x की जगे पर u रखा होगा तो value क्या बनने होगी b ऐसे आप g of v की value कितनी है आपके इसर c है g of w की value कितनी है c जी ओफ v की value a g of w की value c इस चीज को पहड़कर इस और पेव को वड़कर यह तो हमें लिखना आना चाहिए ठीक है देखो बागए अब मैं इसको तरब कर देता हूं यह एक्जांपल दिया था आपका ऐसे मैंने अब देखिए हमें निकालना f of g मतलब f function के अंदर क्या रखना हमें जी एक्स फलन रखना है इस g को कहां रखना है f में लेकिन अब जी एक्स तो फलन दे नहीं रखा आपको जी एक्स फलन तो इस form में जी यू जी वी जी डबलू तो एक बार यहां पर जी यू बेल लिवा जाएगी एक बार जी वी लिखेंगे आप और एक बार जी डबलू लिखेंगे तो देखो मैंने एक बार इसमें क्या रखा जी यू इस जी एक्स के मान कौन कौन है जी यू है जी वी और जी डबलू देखो एक्स की जगह पर जी यू लिखा आपने तो यहां भी क्या वेल लाई यू ठीक है अब देखों आगे वह एसे आपने इसमें क्या रखा f of g of v रखा gx की वेल्य नहीं है v और f of v की वेल्यू g of v की वेल्यू कितनी बटा a यह f of a बन गया और f of a की वेल्यू कितनी है v है ऐसे इसमें आपने f of g of w रखा और f of w की वल्यु की वल्यू की वल्यू की वल्यू की वल्यू की वल्यू की वल्यू तो देखो बेटा जब इस g x इस x की जिएपर यू लखा तो answer क्या रहा है V रखा तो भी V आ रहा है W आ रहा तो भी W आ रहा है अब आप लिख सकते हो F of G equal to ordered pair की form है put किया U तो result भी क्या रहा है U ऐसे V रखा तो V आ रहा है W रखने भी क्या रहा है W यह मेरा F of GX हो गया ठीक है यह क्या बनके आपका F of G इतनी बासन में note करिए इसको फटा फट वीडियो को रोपके इसको note कर लीजिए चलो अब मैं GOFX निकालता हूँ अब मैं GOFX निकालता हूँ देखो और आपकी बात्रा और ध्यान से देखना पिच्छे वली बासन में नहीं आई हो तो दिखो दुबारा से GOF क्या करना है F function कहां रखना है G में तो इस G के अंदर क्या रखना है FX function अब FX function किस form में है इस form में F of A की वली कितनी है वेटा V इस F of A की वली कितनी है V और G of V की वली कितनी है A देखा जागा A एक बार यहां पर क्या जागा F of B कितनी है F of B और F of B की वली कितनी है U और G of U की वली कितनी है B ऐसे G of F of C और F of C की value कितनी है F of C की value W F of C की value W और G of W की value C मतलब इस X से अब आ रखा तो आंसर यह आ रहा है B रखने पर क्या value आ रही B C रखने पर क्या रहा है C तो आप G of जो बोलेंगे वो क्या होगा बैटा ordered pair की form में A का relation A से आ रहा है B का B से आ रहा है और C का C से रहा है अरे हाया न तो यह आपका क्या है G of के लिए बासन में आई चलो अगला क्योंस देखते है यह समझ में आया तो अच्छी बाद नहीं तो वीडियो को वापिस करिए और दुबारा से देखे Q2 देखा अब Q3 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 को पढ़िए पहले बुक में पहले आप Q3 पढ़ें उसको खुद करें फिर यह solution देखे चलो करो फटा फटा अबी जल्दी जल्दी करिए बच्चे देखो क्यूसे नंबर 3 कर लिए आपने समने है नहीं क्या तो पहले वीडियो को पोज़ करो पहले खुद करें फिर solution देखना इमानदारी से करो के तो सीख पाऊगे यदि F R प्लस से R प्लस यदि F R प्लस टू आर प्लस एड़ जी R प्लस टू आर प्लस निम्ड प्रकार प्रिवासित है किस प्रकार प्रिवासित है F of X है X u square और G X function जो है वो क्या है ROOT X हमें निकालना क्या है F of G X निकालना है और G O F X निकालना है तो F of G X निकालने के लिए G को ठाओ किसमें रखो F में F के अंदर किस फलन को रखना है G X फलन को रखना है तो भई इस G X को उठाओ यहां से वो कहां रख दो इस X की जगे पे तो ROOT X का होली square इस X की जगे पे कौन आ गया ROOT X ROOT से कट जगे बटा तक है अंसर एकसर जगे ऐसे तो यह आपका का आ गया F of G X G O F X क्या जगे बटा F को ठाओ किसमें रखो G में तो G के अंदर किसको रखना है F X फलन को G के अंदर F X को तो इस X square को ठाओ कहा रखो इस X की जगे पे तो ROOT के अंदर X square क्या गया X और इसी कुशन हम से यह भी पूछा है कि क्या यह तुल्य फलन है अनि equivalent है क्या दोनों बराबर है बराबर है भई तो में आसकेंगे F of G X equal to G of F X दोनों बराबर आ गए ठीक है next देखिए question number 4 समझ में आया नहीं निया दो बार आपिस वीडियो करें देखिए और question number 4 करें आप वीडियो को रोक के question number 4 खुद करें फिर आप solution देखना और घर पे बेटा मेनद करते रही है इस lockdown में जितना आप घर में रहेंगे उतना सुरुषित रहेंगे question number 4 क्या है एक function है F R to R और एक GX function है वो भी किसमे है R to R में और F X function जो given है यह क्या है 3X plus 4 और जो GX function है यह given है 1 by 3 X minus 4 और हमें निकालना है F of G G of G 1 एक तो F of G निकालना है तो बेटा G को कहा रखना है F के अंदर तो 3 इंटू इस X के जगे पे यह पूरा फलन G फलन आ जाएगा तो 1 by 3 X minus 4 1 by 3 तो 3 इंटू X X का मलब यह G फलन वो प्लस में 4 solve करेंगे 3 करण से लाउट हो जागा X minus 4 plus 4 यह भी करण से value आगी X ऐसे G of Fx निकालना है अब के बार F को उठा के किसम है G में इस F को रखा कहा पर इस G के अंदर G के अंदर किसको रखना आपको Fx फलन को तो देखो बेटा 1 by 3 इस X की जगे पर यह Gx Fx फलन तो 3X plus 4 minus 4 तो 4 cancel out और यहां से 3 cancel out तो बेटा value क्या आगी X फिर से equal आगे F of Gx की value भी X है G और Fx की value भी किजनी है X इसमें हमसे एक बात और पुछी गई है वो कौन सी G of G 1 यह निकालने तो मैं G of Gx निकाल लेता हूँ क्या मतलब इसमेंना मतलब G फलन को G में ही रखना है G को G में ही अब एक बार और लिख लें Gx फलन को यह लिख लिख लिए मना 1 by 3 X minus 4 यह तो है Gx फलन तो इस Gx फलन को इसी के अंदर ही रखना है तो यहां से उठाओ और यहीं रख दो G के अंदर Gx फलन रखना है बेटा ठेक है तो 1 by 3 इस सक्षिय पर यह 1 by 3 X minus 4 minus 4 तो बड़ा ब्रेटन हो 1 by 9 तो यह x by 9 minus 4 by 9 4 by 9 और यह 1 by 3 तो इससे मिल्टिप्ले होगा तो 4 by 3 तो solve करेंगे 9 तो 1 by 9 तो LCM आजाएगा X minus 12,16 ठेक है यह मेरे पास G of Gx की value आगई किस की value आगई G of Gx की value अब हमें तो इकार नकाला है G of G1 नकालना है G of G1 इस x में जहां जहां भी x आया है वहां पर 1 रख दीजे तो 1 by 9 1 minus 16 1 minus 16 तो बड़ा बन जाएगा minus का 15 बटे 9 यही आपका answer ठेक है प्रासा करता हूं question number यह था का 4 3 or 4 संद में आएओगा 2 भी संद में आएओगा चलिए अब अगला question अगले वीडियो में देखते है ह्रास 찐 17 अगयो में झालें, bendsबूओी झाले all事 बड़ायो में अभाबा Конечно यहीयो में झालें, चाले बचाएगा झालें, प्रासागा का यहीई हो घंगद धव diut